Hello friends, welcome back to my channel, कैसे हैं आप लोग, I hope आप लोग अच्छे होंगे, आज मैं इस वीडियो में आपका सेयर करने वाली हूँ Rice Face Pack जो बहुत ही effective होता है, बहुत लोग पूसते थे अगर skin luge हो जाए तो उसे tight कैसे कर सकते हैं हम तो अगर आपकी skin luge है और आपकी skin पर pimples के दाग धबे हैं, अगर जाएं पढ़ गई हैं और काला पन है तो इस face pack से हम दूर कर सकते हैं और यह हमारी skin को बहुत अच्छा glow करता है face pack और skin fair भी करता है, इसे हम full body भर भी use कर सकते हैं इसे हम अपने hand पर, neck पर और face पर सब जगह apply कर सकते हैं, बट यहां मैं आपको अपने face पर apply करके बताऊंगी और इसे girls और boys दोने use कर सकते हैं हम बहुत सारी cream होती है अगर market से हम लेते हैं तो अगर हम जब तक उसी use करते हैं तब तक हमारी skin fair और glow करती है अगर हम छोड़ देते हैं उस cream को तो हमारा जो skin का color है वो पहले से ज्यादा dark हो जाता है और चेहरे पे दागदवे पढ़ जाते हैं और skin का जो skin होती है वो पहले से पतली हो जाती है तो क्यों हम ऐसे product का यूज करें जिससे हमारा skin बेकार हो जाए तो यहां मैं आज आपको बता रही हूं rice perspective जो बहुत ही अच्छा होता है अगर आप इसे एक से दो हपते तक यूज किये तो आप देख सकते हैं इसका result कितना अच्छाता है तो चलिए वीडियो start करते हैं तो सबसे पहले मैं यहां यूज कर रही हूं यह चावल का आटा पिसा हुआ एक चम्मच और इसमें मैं यूज करूंगी दूद्ध कच्छा दूद्ध हमें यूज करना है इसे अच्छे से mix कर लेना है हमें अपने मेक अप को हटाना है तो मैं यहां रोज वाटर यूज कर रहे हूं हूं कॉटन पर ले रही हूं और इसे अपने स्कीन के जो मेक अप है उसे मैं रिमूब कर रही हूं रिमूब कर दिया मेक अप अब मैं यहां एपलाई करूंगी फिस पैक पहले अपने पूरे फिस पे ऐसे करके लगा लेना है और फिर इसे हलके हाथों से हमें स्क्रब करना है बहुत तेजी से नहीं रगना है क्याकि चाल दरदरा होता है तो हलके हाथों से इसे हमें 5 मिनिट तक ऐसे मसाज करना है हलके हाथों से बहुत तेजी से नहीं हमको रगना हलके हाथों से करना है अगर आपके फेस पे पीमपल्स हैं बड़े बड़े तो आपको क्या करना है सिर्फ इसे फेस पेक को लगा करके छोड़ देना है 15 मिनिट तक और फिसे नॉर्मल पानी से वास कर लेना है बड़ और सब भी लोग को ऐसे मसाज करना है 5 मिनिट मसाज कर लिया है अच्छे से और फिर इसे हमें 15 मिनिट तक ऐसे ही छोड़ देना है जब तक यह सूख न जाए अब हमारा फेस पेक जो है वो इदीखी की सूख गया है अब हमें इसे वास करना हमें जा रहे हैं इसे नॉर्मल पानी से वास करने हमने अपने फेस को वास कर लिया नॉर्म पानी से फिर इसे में आप देख सकते हैं कितना अच्छा फिरनेस आया मेरे फेस पर और इतना अच्छा ग्लो करता है अगर आप इसे हपते में इसका रिजोट देख सकते हैं आप देख सकते हैं मेरा जो फेस है कितना अच्छा गलो कर रहा है बहुत ही अच्छा प्यस पैक है आप इसे यूज कर सकते हैं और अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट में बताएगा मैं उस पर वीडियो बनाऊंगे तो अगर आप मेरे चैनले पर प